哥哥。
Welcome back rocket, स्वागत है आपका स्वीट कॉम्बैट के अगले पार्ट में। दोस्तों अगर आप channel पर नए हैं और अगर आपने पुराने एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो पहले उनको जाकर देखिए, क्योंकि ये Story इतनी अच्छी है कि आप उनको देखे बगैर नहीं समझ पाओगे। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि अकड़ू मिंगटैन को कैसे इंसल्ट कर रहा था, लेकिन सुनहाओ के आते ही वो कैसे कांपने लगा था। सुनहाओ उसको डांटता है कि मैंने तुमको वार्न किया था कि इस लड़के को परेशान मत करो, फिर भी तुम्हारी इतनी हिम्मत कि उसकी ड्यूटी के टाइम में उसको तंग कर रहे हो। और अब अकड़ू डर के मारे चुप रहता है। चलो चुपचाप मिंगटैन से माफी मांगो और यहाँ से भाग जाओ। लेकिन मिंगटैन कहता है कि माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है, ये मुझे अकेला छोड़ दे और कभी मेरे रास्ते में ना आए, यही मेरे लिए काफी है। अब सुनहाओ से डरकर अकड़ू कहता है कि अब मैं तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आऊंगा, और ये कहकर वो चला जाता है। सुनहाओ मिंगटैन से माफी मांगता है कि मैंने अपने स्टूडेंट को अच्छा बर्ताव करना नहीं सिखाया, लेकिन अब मैं उसकी अच्छे से क्लास लूंगा और वो कभी किसी से इस तरह रौब से बात नहीं करेगा। अब मिंगटैन को अब तसल्ली होती है कि चलो अब इसे छुटकारा मिल गया। तब मियाँ सुनहाओ से पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम्हारा कॉलेज तो यहाँ ही नहीं। और तभी जाओमी गर्दन पर खुजलाती वहां पर आती है। एक्चुअली उसे यहाँ छोड़ने के लिए ही सुनहाओ यहाँ आया होता है। फिर जाओमी को यहाँ छोड़कर सुनहाओ चला जाता है। फिर होटल का क्लोजिंग टाइम आता है। मिया और जाओमी मिंगटैन को उसके घर ड्रॉप करने जाते हैं, लेकिन घर पर फैंग्यू को देखकर तीनों चौंक जाते हैं। दरअसल दोनों नटखट बच्चों ने फैंग्यू को अपने घर बुलाया होता है और फिर सब मिलकर डिनर करने बैठते हैं और खाने में वही हॉट डॉग होते हैं जिन्हें मिंगटैन और फैंग्यू ने मिलकर जीता था। मिया मिंगटैन से पूछती है कि इतने सारे हॉट डॉग्स के पैसे कहाँ से आए, और तब मिंगटैन और फैंग्यू एक दूसरे को ताकने लगते हैं। छोटू कहने जाता है कि ये सब तो हमने गेम में खेलकर जीता है, लेकिन मिंगटैन तभी उसके मुंह में हॉट डॉग दबा देता है। लेकिन जाओमी और मिया को ऑलरेडी शक हो जाता है कि फैंग्यू और मिंगटैन ने साथ मिलकर ही इनको जीता होगा। अब मिया छोटू से फिर पूछती है, लेकिन फिर उसके मुंह में हॉट डॉग दबाकर उसको चुप करा दिया जाता है। फिर डिनर करके सभी मिंगटैन और बच्चों को बाय कहकर चले जाते हैं। तभी मिंगटैन देखता है कि फैंग्यू अपनी बोतल भूल गई है। मिया जल्दी चले जाती है, लेकिन जाओमी और फैंग्यू धीरे चल रहे होते हैं। जाओमी कहती है कि आजकल तुम्हारा बिहेवियर मुझे अजीब लग रहा है, तुम हमारे साथ कॉलेज कैंटीन में कभी नहीं आती थी, लेकिन आजकल मिंगटैन के साथ कैंटीन में बैठकर लंच भी करती हो। वाह, हमें देखकर तो कभी हंसती भी नहीं थी, लेकिन मिंगटैन को देखकर तो हंस हंस के बातें भी करती हो। कुछ है क्या तुम्हारे बीच में? और अपने घर से तुम कभी बाहर नहीं निकलती थी, लेकिन अब देखो मिंगटैन के घर तक आ पहुंची। और हॉट डॉग्स खाने थे तो अपने घर पे मंगवा लेती ना, इतने दूर आने की क्या जरूरत थी? क्या तुम उससे प्यार करती हो? अरे बताओ ना, अपनी क्लोज फ्रेंड को भी नहीं बताओगी? इस पर फैंग्यू कहती है कि अरे वो मेरा जूनियर है, मैं उससे प्यार वगैरह नहीं करती। अच्छा जूनियर है, कॉलेज में भले ही वो तुम्हारा जूनियर है, लेकिन हाई स्कूल के बाद वो तीन साल घर पे बैठा रहा, मतलब ये कि तुम उससे एक साल छोटी हो। तो फैंग्यू कहती है कि छोटी हूँ तो क्या हुआ, वो मेरे बराबर का तो है नहीं। अगर हम दोनों के बीच बॉक्सिंग मैच हुआ ना तो मेरे सामने तीस मिनट भी नहीं टिक पाएगा। एक बात समझ लो, मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है और ना ही कभी पसंद आएगा।
और ये कहकर फेंगू चले जाती है। अब ये सोचती है कि हाँ शायद मैं ही कंफ्यूज हो गई थी और ऐसा सोचकर घर चले जाती है। तभी पीछे से स्लो मोशन में दिखाते हैं कि मिंगटैन फेंगू की बोतल देने आया था और उनकी सारी बातें उसने सुन ली है। अब वो बेचारा बहुत दुखी होता है कि फेंगू उसके लिए ऐसा कह रही थी। अगर आप किसी से बहुत प्यार करते हैं और वो आपके पीछे पीछे इस तरह की बातें करे तो आपको कितना हर्ट होगा, है ना? मिंगटैन भी बहुत ही हर्ट हो जाता है। घर में बच्चे मिंगटैन से पूछते हैं कि फेंगू को बोतल क्यों नहीं दिया, तो मिंगटैन बहुत ही मायूस होकर कहता है कि अब वो हमसे बहुत दूर जा चुकी है और इसीलिए मैं उसको नहीं दे पाया। फिर उसको ख्याल आता है कि जब फेंगू पहली बार घर आई थी तो इस घर को अजीब तरीके से देख रही थी। इतना ही नहीं, उसने चाय पीने से भी मना कर दिया था, शायद इसीलिए वो अपनी बोतल में ड्रिंक लेकर आई थी। और इस तरह ऐसा सोचकर वो बहुत ही बुरा फील कर रहा होता है। अब अगले दिन कॉलेज में फेंगयू सबसे पहले लाइब्रेरी जाती है। बाकी स्टूडेंट्स कहते हैं कि हमारी क्वीन बॉक्सिंग में फर्स्ट तो है ही, साथ ही पढ़ाई में भी नंबर वन है, तभी तो लाइब्रेरी में जाकर बुक्स पढ़ती हैं। लेकिन दोस्तों अंदर बात कुछ और ही होती है। प्यार कैसे करना चाहिए, क्या मुझे प्यार हो गया है, प्यार के साइड इफेक्ट्स क्या हैं? फेंगयू ऐसी बुक्स चुनकर अपना जनरल नॉलेज को बढ़ा रही होती है। अब वो सोचने लगती है कि मिंगटैन से मैं अट्रैक्ट क्यों हो रही हूँ, और फिर लव से रिलेटेड कुछ बुक्स उठाकर वो चुपचाप पढ़ने लगती है। तभी एंड वक्त पर मिंगटैन वहां पर आता है। उसको अचानक देखते ही फेंगयू चिल्ला देती है और नर्वस होकर बुक छुपा लेती है। फिर वो कहती है मैं एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट लिख रही थी, तुम्हें क्या चाहिए बताओ जल्दी। मिंगटैन कहता है कि तुमने जो साइकिल मुझे दी है मैं उसके बारे में बात करने आया हूँ। अब इस पर फेंगयू झट से कह देती है चाहे कुछ भी हो जाए मैं साइकिल वापस नहीं लूंगी और उसके बारे में बात मत करना। वो ये सब बड़ी टेंशन में कर रही होती है। तो मिंगटैन कहता है कि साइकिल वापस मत लो, लेकिन वो बहुत ही महंगी है, इसलिए उसके बदले में मैं तुम्हारा कोई भी काम करना चाहता हूँ। लेकिन वो कहती है कि मुझे तुम्हारी सर्विस की कोई जरूरत नहीं है। तो वो कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी अगर तुम्हें किसी काम की जरूरत पड़े तो मुझको बता देना, मैं हर काम को करने को तैयार हूँ। अब ये कहकर मिंगटैन जाने लगता है और फेंगयू उसको देखती रह जाती है। तभी अचानक मिंगटैन मुड़ता है, लेकिन फेंगयू अपना मुंह मोड़ लेती है। दरअसल दोस्तों फेंगयू मिंगटैन से बहुत ही प्यार करती है, लेकिन वो नहीं चाहती कि मिंगटैन ये सब जाने, और इस तरह की कंफ्यूजन में ही वो कभी-कभी मिंगटैन से बहुत ही हार्श बिहेव करती है। लेकिन बाद में सोचती है कि मैंने ये सब क्या कह दिया, क्या प्यार में ये सब नॉर्मल है? और दोस्तों मुझे तो नहीं पता, आपको पता है तो कमेंट्स में बता दीजिए। अब फेंगयू फिर अंदर जाकर बुक्स पढ़ने लगती है और तब उसको धीरे और तब उसे मिंगटैन की याद आती रहती है। नूडल शॉप में मिंगटैन ने धीरे से फेंगयू के बाल हटाए थे और फिर हॉट डॉग गेम खेलने के बाद मिंगटैन ने उसके चेहरे से आटा साफ किया था और ये सारी बातें उसको याद आती हैं और वो मुस्कुराने भी लगती है। अब मिंगटैन के घर पर एक पार्सल आता है जिसमें एक क्यूट सा केक होता है। छोटू उसको खोलकर खाने ही वाला होता है कि छोटी मना कर देती है और मिंगटैन को कॉल करती है। मिंगटैन अपने पार्ट टाइम जॉब में होता है। इतने में मिया कॉल करके कहती है कि मैं तुम्हारे घर जा रही हूँ, वहाँ छोटू और छोटी के लिए मैं सुबह खाना बनाने वाली हूँ, तुम भी लौट कर खा लेना। अब मिंगटैन उसको मना करने की कोशिश करता है लेकिन वो उसको बोलने ही नहीं देती। तभी छोटी भी उसे कॉल कर रही होती है। मिंगटैन मिया की कॉल काटकर छोटी को कॉल करता है लेकिन उसका कॉल फिर नहीं लगता।
अब इतने में मिंगटैन का कस्टमर आता है और वो कॉल कट करके अपने काम में लग जाता है, लेकिन तब तक छोटू केक काटने लगता है। अब कुछ ही देर में मियाँ खाना बनाने के लिए सारा सामान लेकर मिंगटैन के घर पर पहुंच जाती है। छोटी घबराकर बाहर आती है और उसको जल्दी अंदर बुलाती है। वहां छोटू को केक काटने से फूड पॉइजनिंग हो गई होती है। अब उसको उठाकर मियाँ तुरंत हॉस्पिटल लेके जाती है। अब मिंगटैन भी हॉस्पिटल पहुंचता है और डॉक्टर बताते हैं कि केक खराब हो गया था, इसलिए छोटू को फूड पॉइजनिंग हो गई है, लेकिन डरने की बात नहीं है, बस एक दिन हॉस्पिटल में रेस्ट करना होगा। अब मियाँ मिंगटैन को वो पार्सल दिखाती है जिसमें मिंगटैन का एड्रेस होता है, लेकिन सेंडर का एड्रेस या नाम कुछ भी नहीं होता। तो मियाँ कहती है कि किसी ने ये जानबूझकर किया है, लेकिन मिंगटैन कहता है कि मैं उस कुरियर ऑफिस में किसी को जानता हूँ और फिर वो उसको कॉल करता है। अब यहाँ फेंगयू कॉलेज के बाद अपने भाई फेंग जोयू से मिलने जाती है। उस बिल्डिंग में उसे एक औरत क्रॉस करती है जिसकी आवाज फेंगयू को पहचानी सी लगती है। अब फेंगयू उसको रोककर कहती है, आंटी आप कैसी हैं, क्या मुझे भूल गई? वो औरत कहती है, मैं तो तुमको जानती भी नहीं। और तब फेंगयू कहती है कि अरे मैं अंकल जी के साथ कई बार आपके घर भी आई हूँ, लेकिन वो औरत पहचाने से इनकार कर देती है और जल्दी जल्दी बाहर चली जाती है। तब फेंग जोयू आ जाता है और फेंगयू उसे उस औरत के बारे में बताती है। फिर वो फेंग जोयू को बयूनो के होटल में लेके जाती है और बताती है कि यहाँ का फूड बहुत ही टेस्टी है, तुम्हें पसंद आएगा। तब बयूनो आकर दोनों का स्वागत करता है और फेंग जोयू से भी इंट्रोड्यूस हो जाता है। फिर वो इन दोनों के लिए होटल का सबसे अच्छा डिश लेने जाता है। फिर फेंगयू बताती है कि वो औरत सच में अंकल जी की वाइफ ही है, उन्होंने बहुत अच्छे कपड़े पहन रखे थे, मतलब वो जरूर अच्छी लाइफ जी रही है। लेकिन मैंने तो सुना था कि अंकल जी के गुजर जाने के बाद आंटी सिटी छोड़कर चली गई थी, पर लगता है वो यहीं रहती हैं। अब बयूनो उनका डिश लेकर आता है और वो बहुत ही एक्साइटेड होता है, कहता है मैं खुद आपको सर्व करूंगा, मैं आपके लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। अब इस तरह वो मस्का लगा रहा होता है। तब फेंग जोयू कहता है कि मेरी तुमसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, तुम प्लीज जरा चुप हो जाओ और यहाँ से दूर चले जाओ, हम खुद ही खा लेंगे। अब बयूनो चुप होकर चला जाता है। यहाँ हॉस्पिटल में मिंगटैन कुरियर ऑफिस वाले उसके फ्रेंड को कॉल करके पूछता है तो वो बताता है कि वो पार्सल अकड़ू नहीं भेजा था। और ये सुनकर मिंगटैन को इतना गुस्सा आता है कि मियाँ भी डर जाती है और मिंगटैन वहां से भाग जाता है। और मियाँ जानती है कि वह जरूर सुनहाओ की कॉलेज जाकर अकड़ू को पीटने वाला है, इसलिए वो मदद के लिए जाओमी को बुलाती है और जाओमी तुरंत फेंगयू को कॉल करके बताती है कि मिंगटैन किसी problem में फंसने वाला है, तुम जल्दी आओ। अब अगले सीन में मिंगटैन सुनहाओ के कॉलेज में पहुंच जाता है और हर तरफ अकड़ू को ढूंढता रहता है कि कहाँ मिलेगा कहाँ मिलेगा। और फिर आखिरकार वो अकड़ू को ढूंढ लेता है और कहता है कि आज मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। और ये कहकर वो अकड़ू को मारने जाता है, लेकिन सब उसको रोक लेते हैं, लेकिन वो अपना गुस्सा कंट्रोल ही नहीं कर पाता। और तब जियाओ फेंग वहां पर आती है और उससे बताती है कि ये जेंगजी कॉलेज का है और टूर्नामेंट में फेंगयू ने इसे ही अपना अपोनेंट चुना है। अब जियाओ फेंग कहती है कि जेंगजी कॉलेज की होकर यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी? मिंगटैन कहते हैं कि ये मेरी और अकड़ू की problem है, तुम बीच में मत बोलो। अब अकड़ू जियो फेंग को उकसाने लगता है और वो कहती है कि हमारे कॉलेज में आकर तुम हमारे स्टूडेंट को मारोगे, अगर हिम्मत है तो मेरे साथ लड़ो। और ये कहकर मिंगटैन को चैलेंज करती है और उस पर ग्लव्स फेंकती है।
और फिर दोनों ही बॉक्सिंग रिंग के अंदर होते हैं और मिंग टैन पर पंचेस की बरसात कर रही होती है। तब सुनहाओ आता है और जिया फैंग को डांटता है। फिर वो बाकी स्टूडेंट्स को भी डांटता है कि इन दोनों को रोकने के बजाय तुम तमाशा देख रहे हो। फिर वो मिंग टैन से पूछता है कि अरे तुम यहाँ पर क्यों आए हो? तो मिंग टैन उसे सब कुछ बता देता है और कहता है कि अकड़ू की वजह से मेरा भाई हॉस्पिटल में है। लेकिन अकड़ू झूठ बोलता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। अब सुनहाओ प्रॉमिस करता है कि वह इस बारे में पता जरूर लगाएगा और सब कुछ सबके सामने लेकर आएगा। आगे कहता है कि अगर मुझे पता चला कि अकड़ू ने यह किया है तो उसकी खैर नहीं। तभी एक लड़का आकर कहता है कि जेंगजी कॉलेज की स्टूडेंट्स I है। अब सब टेंशन में बाहर आ जाते हैं और बैकग्राउंड म्यूजिक भी टेंस होने लगता है। अभी लोग सोच रहे होते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स आए होंगे, लेकिन दोस्तों वहां पर सिर्फ फैंग यू और जियाओमी खड़ी होती है, लेकिन ये दोनों दस के बराबर हैं। फैंग यू कहती है कि चुपचाप मिंग टैन को हमारे साथ भेज दो। अब सुनहाओ कहता है कि मिंग टैन यही है, उसने बताया कि अकड़ू ने कोई गलती की है, उसका पता लगाकर मैं खुद उसको वापस भेजने वाला था। और तब मिंग टैन बाहर आता है और उसको चोट लगी होती है। अब ये देखकर इन दोनों को बहुत ही गुस्सा आता है और लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाती हैं। तब मियाँ भी आ जाती है और कहती है कि मिंग टैन पर हाथ उठाने के लिए तुम सब थोड़ी देर में पछताने वाले हो। लेकिन सुनहाओ उनको रोक कर कहता है कि हमारे दोनों कॉलेजेस में कभी झगड़ा नहीं हुआ और ना ही मैं होने दूंगा। ये जरूर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग की बात है और मैं इसको जरूर क्लियर कर दूंगा। और फैंग गुस्से में कहती है कि ये सब तो तुम्हें मिंग टैन पर हाथ रखने से पहले सोच लेना चाहिए था। तुम लोगों ने उसको मारा है और अब तुम लोग बहुत पछताओगे। और फिर ऐन वक्त पर वहां रेफरी आ जाती है। लगता है जहां लड़ाई होती है वहां ये रेफरी ऑटोमेटिकली टपक पड़ती है। वो कहती है कि जेंगजी कॉलेज के स्टूडेंट्स को उनके प्रिंसिपल ने वापस बुलाया है। अब अगले सीन में ये चारों प्रिंसिपल रूम में खड़े होते हैं और प्रिंसिपल इनकी आरती उतारते रहते हैं। वो खूब डांटते हैं कि क्या तुम कॉलेज के रूल्स भूल गए कि कॉलेज के बाहर कोई लड़ाई नहीं होनी चाहिए। अब इस पर मिंग टैन सारा ब्लेम अपने सर पर ले लेता है और पनिशमेंट के लिए बिल्कुल तैयार हो जाता है। लेकिन तीनों लड़कियां कहती हैं कि नहीं सर, उस कॉलेज के स्टूडेंट्स मिंग टैन को मारने आए थे और इसने सिर्फ अपना सेल्फ डिफेंस किया था। अच्छा, तो ये खुद उनके कॉलेज के अंदर घुस गया और फिर इसने अपना सेल्फ डिफेंस भी कर लिया है। ये तोता मैना वाली कहानी ना किसी और को सुनाना, समझे? ये उनकी कॉलेज के अंदर गया क्यों था और इसने कॉलेज के रूल्स तोड़े हैं और इसको पनिशमेंट तो जरूर मिलेगी। अब फैंग्यू गुस्से में कहती है कि सर आप जेंगजी कॉलेज के रूल्स बता रहे हैं, लेकिन हमने मार्शल आर्ट्स इसलिए सीखा था ताकि हम अपनी अपनी फैमिली और दूसरों की सुरक्षा कर सकें। मिंगटैन का भाई मुसीबत में था, इसलिए मिंगटैन उसके लिए लड़ने को तैयार हो गया। अगर मेरे भाई के साथ किसी ने ऐसा किया होता तो मैं तो उसकी चटनी बना देती। इसलिए सर अगर आपने मिंगटैन को पनिश किया या उसको कॉलेज से निकाला तो मैं भी जेंगजी कॉलेज छोड़कर चली जाऊंगी। तब जाओमी कहती है कि हाँ सर, मेरा कोई भी नहीं है, लेकिन मैं भी कॉलेज छोड़ दूंगी। और मियाँ कहती है कि इन दोनों के बिना तो मैं भी कॉलेज नहीं आऊंगी। और इस तरह तीनों मिंगटैन को खूब सपोर्ट करती है। तब मिस्टर वैंग कहते हैं कि अगर तुम तीनों चले गई तो कॉलेज ही बंद हो जाएगा, इसीलिए कोई कहीं नहीं जाएगा। दरअसल बात यह है कि फैंग्यू एमएमए चैंपियन है और जाओमी बॉक्सिंग चैंपियन है और मियाँ टेक्वांडो चैंपियन। ये तीनों इस कॉलेज की जान और शान है, इसलिए मिस्टर वैंग इनको कहीं जाने नहीं देते। और दोस्तों इसी के साथ ये सुंदर एपिसोड यहाँ पर खत्म होता है। आप सोच रहे होंगे कि सीरीज के नाम में कॉम्बैट है, लेकिन अभी तक इसमें दमदार फाइट नहीं आई है। लेकिन दोस्तों आगे के एपिसोड्स में भरपूर फाइट होगी, इसलिए हम गारंटी देते हैं, आप टेंशन मत लीजिए और सीरीज को फॉलो कीजिए और हमारे साथ बने रहिए।
और ये सीरीज आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को एक लाइक, channel को सब्सक्राइब अभी कर दें। कमेंट्स में ये जरूर बताइएगा कि आपको ये सीरीज इतनी पसंद क्यों आ रही है। बाकी दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखिए and finally thanks for watching.